तो welcome to my channel knowledgeable express. आप लोगों के मांग पर प्रस्तुत है मेरा यह एक वीडियो खिलजी वंश पर आधारित। तो देखें, जैसा मैंने बताया था कि खिलजी वंश पर आधारित प्रश्न और उसके उत्तर, परीक्षा विशेषांक प्रश्नोत्तर के लिए मैं एक अलग से वीडियो बना करके दूंगा। तो मेरा यह वीडियो स्पेशली उसी के लिए है। और इससे पहले मैंने जो वीडियो बनाया था खिलजी वंश पर, वो खिलजी वंश के बारे में, उसको पढ़ने से ऑटोमेटिकली कम्प्लीटली फिर दूसरा कुछ देखने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मुझे और एक वीडियो बना करके आप लोगों को देना था प्रश्नोत्तर पर, जिसे मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं मेरा चैनल तो ज़रूर कर लें। तो चलिए हम लोग प्रश्नोत्तर पर आगे बढ़ते हैं। इसमें हम लोग परीक्षा विशेषांक में हम कोशिश करेंगे पचास महत्वपूर्ण परीक्षा पर आधारित प्रश्नोत्तर को कवर अप करने का। तो चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप तक मेरे सारे वीडियो पहुंचता रहे। मेरे पहले वीडियो में आप लोगों ने देखा खिलजी वंश के बारे में, जो कि 1290 से 1320 ईस्वी तक, इसके प्रमुख शासक को भी देखा आप लोगों ने। आ, और अगर नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप ज़रूर से देख लीजिए। तो इस वंश में जलालुद्दीन खिलजी को मैंने 1290 से बारह सौ छियानवे तक किया, अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह तक, शिहाबुद्दीन उमर खिलजी तेरह सौ सोलह ईस्वी, कुतुबुद्दीन मुबारक खिलजी तेरह सौ सोलह से तेरह सौ बीस तक और नसीरुद्दीन खुसरो शाह तेरह सौ बीस ईस्वी तक इसके जो प्रमुख शासक थे। और उस पर आधारित तब हम लोग आगे बढ़ते हैं GK जीएस की ओर। तो इस प्रश्नोत्तर में हम लोग आगे बढ़ते हैं और प्रश्न वन से स्टार्ट करते हैं। अलाउद्दीन खिलजी का प्रसिद्ध सेनापति कौन था जिसने दक्षिण भारत अभियान का नेतृत्व किया था? तो मलिक काफूर। अलाउद्दीन की मृत्यु के बाद दिल्ली का सुल्तान कौन बना? तो कुतुबुद्दीन मुबारक। अलाउद्दीन के दरबारी कवि कौन थे? अमीर खुसरो। अलाउद्दीन के समय किसने दिल्ली में विद्रोह किया? हाजियों ने। आपको बता दें अलाउद्दीन के ही शासन पर केंद्रित है खिलजी वंश और अधिकतर प्रश्न इसी से आते हैं, इसीलिए आपको भी यहाँ पर अलाउद्दीन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नोत्तर मिलेंगे। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। अलाउद्दीन खिलजी की मृत्यु कब हुई? तो तेरह सौ सोलह ईस्वी में। अलाउद्दीन खिलजी के शासन का समय क्या रहा? बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह। अलाउद्दीन खिलजी कौन था? तो जलालुद्दीन फिरोज खिलजी का भतीजा और दामाद था।
अलाउद्दीन खिलजी के सेना में कौन सा प्रथा शुरू किया था? तो हुलिया रखने की प्रथा थी। अलाउद्दीन ने कौन सा सिद्धांत चलाया था? तो दैवी अधिकार। अलाउद्दीन ने चित्तौड़ का नाम बदलकर क्या रखा था? तो खिलजाबाद रखा था। ग्यारहवां क्वेश्चन है, सिकंदर सानी की उपाधि किसने ग्रहण की थी? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। बारह क्वेश्चन है, बारहवां नंबर क्वेश्चन है, सितार एवं तबले के आविष्कार का श्रेय किसे जाता है? तो अमीर खुसरो को। प्रश्न तेरह, सुल्तान बनने से पहले जलालुद्दीन क्या था? बुलंदशहर का इफ्तादार था। प्रश्न चौदह, अस्थायी सेना को संगठित करने वाला पहला शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। सोलह, प्रश्न पंद्रह, इब्न बतूता की पुस्तक रहेला में किस शासक की घटनाओं का वर्णन है? उत्तर है मोहम्मद तुगलक। प्रश्न सोलह, किस राजवंश को समाप्त कर खिलजी वंश की स्थापना की गई थी? उत्तर है गुलाम वंश। प्रश्न सत्रह, किसने जलालुद्दीन फिरोज खिलजी की हत्या कर दिल्ली की गद्दी हासिल किया? उत्तर है अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे ईस्वी में। प्रश्न अठारह, खिलजी वंश का अंत किस वर्ष हुआ था? उत्तर है तेरह सौ बीस। प्रश्न उन्नीस, खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? उत्तर है जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी बारह सौ नब्बे से बारह सौ छियानवे ईस्वी तक। प्रश्न बीस, खिलजी वंश का संस्थापक कौन था? उत्तर है जलालुद्दीन फिरोज खिलजी। प्रश्न इक्कीस, खिलजी वंश का स्थापना किस वर्ष हुआ था? उत्तर है तेरह जून उन्नीस सौ नब्बे। प्रश्न बाईस, खिलजी वंश की स्थापना के बाद सबसे पहले किसे राजधानी बनाया गया था? किलोखरी को। प्रश्न एक मिनट, प्रश्न तेईस होगा, गलती हो गया यहाँ पर थोड़ा सा। दक्षिण भारत में प्रवेश करने वाला पहली पहला मुस्लिम शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न बाईस, जलालुद्दीन फिरोज की हत्या किसने कब कराई थी? उत्तर है जलालुद्दीन खिलजी के इशारे पर उसकी हत्या बारह सौ छियानवे में कर दी गई थी। प्रश्न बाईस तेईस है, खिलजी वंश के किस शासक ने सबसे पहले अधिक सबसे अधिक लंबे समय तक शासन किया? तो अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न चौबीस, तुगलकनामा की रचना किसने की? उत्तर है अमीर खुसरो। प्रश्न पच्चीस, अमीर खुसरो ने किस भाषा के विकास में अग्रणी भूमिका निभाई? तो खड़ी बोली। प्रश्न छब्बीस है, भारत में पोलो खेल का शुभारंभ किसके समय में हुआ था? उत्तर है तुर्क के समय में। प्रश्न सत्ताईस है, अलबरूनी का पूरा नाम क्या था? उत्तर है अबू रेहान मोहम्मद। प्रश्न अट्ठाईस, ग्यारहवीं सदी के भारत का दर्पण किसे कहा जाता है? उत्तर है किताब उल हिंद। प्रश्न उनतीस, दिल्ली के सल्तनत दिल्ली सल्तनत के किस शासक ने अस्थायी सेना बनाई? उत्तर है अलाउद्दीन खिलजी ने।
प्रश्न तीस, सिकंदर सानी की उपाधि किसने ग्रहण की? अलाउद्दीन। प्रश्न इकतीस, खिलजी वंश में घोड़े को दागने की पद्धति किसने शुरू की? अलाउद्दीन खिलजी। प्रश्न बत्तीस, अलाउद्दीन का प्रसिद्ध सेनापति कौन था जिसने दक्षिण भारत अभियान का नेतृत्व किया था? तो मलिक काफूर। प्रश्न बत्तीस है, दिल्ली में वृत्ताकार अलाई दरवाजा अथवा कुश के शिकार किसने बनवाया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। सीरी का किला किसने बनवाया? अलाउद्दीन खिलजी ने। हौसखा हौस खास दिल्ली में है। हौस खास जमायात खाना मस्जिद तथा हजार खंभा महल आदि किसने बनवाया? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। प्रश्न छत्तीस, अमीर उल मोमिनीन विश्व का सुल्तान, युग का विजेता, पृथ्वी के शासकों का सुल्तान, जनता का चरवाहा किसे कहा गया है? तो अलाउद्दीन खिलजी को कहा गया है। कोहिनूर कोहिनूर हीरा कोहिनूर अलाउद्दीन को किस शासक से प्राप्त हुआ था? प्रताप रुद्रदेव से। अड़तीस, अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण करने का क्या कारण था? रानी पद्मिनी को प्राप्त करना। उनचालीस, अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ के किले पर अधिकार कब कर लिया था? 26 अगस्त 1303 को। अलाउद्दीन खिलजी के विजयों को कौन कौन से दो भागों में बांटा जा सकता है? तो उत्तर भारत का विजय और दक्षिण भारत का विजय।
अभी तक अगर वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.